Okay children, today I am going to tell you about Rosenmund reduction reaction. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है बोर्ड के लिए और एंट्रेंस के लिए। तो देखो, सबसे पहले एक मैं इक्वेशन दिखा रहा हूं, उसी से मैं समझाने की कोशिश करता हूं rosenmund reaction क्या है। तो ये हमने लिया एक बेंजीन रिंग, सपोज ये हमने एक बेंजीन बना दिया, ठीक है। ऑल्टरनेट डबल बॉन्ड होता है जिसको हमने ऐसे दिखा दिया, ठीक है। और यहां पे हमने ये कार्बन लिया, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, और फिर ये क्लोरीन अटैच कर दिया। तो ये कौन सा कंपाउंड हो गया? Benzoyl chloride, benzoyl, joyl chloride, benzoyl chloride, okay, ठीक है। अब इसके बाद मैं क्या करूंगा, इसको रिएक्ट कराऊंगा। किससे रिएक्ट कराऊंगा? हाइड्रोजन से। किससे? हाइड्रोजन से। तो H2 में ले लिया, ठीक है। H2 के साथ हमें यहां प्लेडियम एक मेटल लेना है जो कैटलिस्ट का काम करेगा, और उसके साथ साथ हमें लेना है BaSO4, बेरियम सल्फेट, ठीक है। ध्यान रखना है ये, ये जो एज ए होल ये मिला मुझे, ठीक है, इसी को बोला जाता है lindlar's catalyst. इसी को बोला जाता है क्या? lindlar's catalyst, ठीक है। लिंडलर्स, लिंड, लिंडलर्स, एल होगा यहां पे, लिंडलर्स, lindlar's catalyst, ठीक है। अब देखो बच्चे, अब यहां पे क्या होना है, यहां जो ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन को मैं ऐसे दिखा सकता हूं, ये जो H2 है उसको मैं ऐसे दिखा सकता हूं। यहां से एक हाइड्रोजन, यहां से ये एक हाइड्रोजन इसके साथ क्लोरीन के साथ ऐसा कंबाइन करेगा और निकल जाएगा, ठीक है। ये हाइड्रोजन यहां आके चिपक जाएगा, चिपक जाएगा तो क्या हो जाएगा मेरा, देखो बच्चे, ये हो गया मेरा बेंजीन रिंग, ठीक है। यहां पे हमने ये सी लिया, डबल बॉन्ड ओ, और यहां पे यही तो हाइड्रोजन यहां आ गया, तो यहां पे मेरा एच अटैच नहीं हो जाएगा, यस हो जाएगा।
तो क्या मुझे मिला, यहां से क्लोरीन हटा करके मैंने हाइड्रोजन डाल दिया तो ये aldehyde नहीं हो गया, ठीक है। तो rosenmund reaction से मैं जनरली क्या होता है, aldehyde बनाता हूं, और ये बेंजीन के साथ aldehyde, इसीलिए इसका नाम क्या हो गया, बेंजल्डिहाइड, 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 ठीक है। तो बच्चा देखो, ये जो lindlar's catalyst है, मुझे जो मिला है ये lindlar's catalyst, ठीक है, ये lindlar's catalyst बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल करता है। मेनली इस पोर्शन को बोला जाता है lindlar's catalyst, palladium barium sulphate के साथ। अगर यहां पे ये बेरियम सल्फेट में नहीं डालता तो ये हाइड्रोजन क्या होता है, इसके साथ कंबाइन करके ये नहीं बनाता, फिर क्या बनाता देखो, यही rosenmund reaction है। बट ये मैं सिचुएशन दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, अगर ये बेरियम सल्फेट मैं नहीं डालता, सिर्फ मैं हाइड्रोजन गैस डालता और प्लेडियम डालता, तो क्या होता देखो बच्चे, ये ऐसे बेंजीन रिंग ऐसे हो गया CO, और ये जो हाइड्रोजन हटा करके, क्लोरीन हटा करके एक हाइड्रोजन तो आता है, और यहां का ये डबल बॉन्ड भी टूट करके एक हाइड्रोजन यहां भी आ जाता, तो ये कंपाउंड कैसा हो जाता देखो, ये कंपाउंड कुछ कैसा हो जाएगा, बेंजीन रिंग, देखो इसके बाद बेंजीन रिंग, उसके बाद देखो ये सी, ये, उसके बाद देखो यहां पे एच और ये OH, यही तो है ये, ठीक है। तो कहने का मतलब मुझे क्या मिल गया, एल्कोहल, यही मिल गया। बट मेरा एम क्या है यहां पे, मेरा एम है aldehyde बनाना, क्योंकि मैं क्या पढ़ रहा हूं, rosenmund reaction. कौन सा रिएक्शन, rosenmund, और इसमें क्या होता है, हाइड्रोजन ऐड हो रहा है, तो addition of hydrogen is reduction, इसीलिए ये reduction reaction है। तो क्या हो गया, rosenmund reduction reaction समझ में आ गया। ध्यान रखना है, ये जो कैटलिस्ट है, इस कैटलिस्ट को बोला जाता है lindlar's catalyst. ये जो कैटलिस्ट है मेनली BSO4, ठीक है, विद प्लेडियम, ये lindlar's catalyst. अगर ये होगा तो मुझे बनेगा, ये कंपाउंड बन जाएगा इसमें बेंजल्डिहाइड में, यानी कि बेंजोइल क्लोराइड बनेगा बेंजल्डिहाइड में। बट अगर मैं बेरियम सल्फेट नहीं डालूंगा तो मुझे बेंजल्डिहाइड नहीं मिलेगा, उसके बदले मुझे मिलेगा एल्कोहल। डन। तो I think you must have got. Next day इसके आगे और मैं बताऊंगा। Okay, thank you.